चीन ने मई 2024 में 10.22 मिलियन मीट्रिक टन सोयाबीन का आयात किया, जो मई 2023 से 15 परसेंट कम है, मुख्य रूप से ब्राजील में बाढ़ के कारण फसल प्रभावित होने के कारण। वर्ष दर वर्ष आयात भी 5.4 परसेंट कम रहा। बढ़ती सुअर की कीमतों के बावजूद मांग में वृद्धि के बावजूद आयात उम्मीदों से कम रहा। चीन तेजी से टिकाऊ सोयाबीन का स्रोत बना रहा है, जो आयात प्राथमिकताओं में बदलाव को दर्शाता है। चीन ने मई 2024 में 10.22 मिलियन मीट्रिक टन सोयाबीन का आयात किया, जो मई 2023 के 12.02 मिलियन टन के रिकॉर्ड से 15 परसेंट कम है। यह 11 से 12 मिलियन टन की अपेक्षित आवक से भी कम है, लेकिन अप्रैल के शिपमेंट वॉल्यूम से अधिक है। दरअसल 2024 के पहले पाँच महीनों में चीन का सोयाबीन आयात कुल सैंतीस दशमलव तीन सात मिलियन टन रहा, जो 2023 की इसी अवधि की तुलना में 5.4 परसेंट की कमी दर्शाता है। साथ ही चीन में सुअर की बढ़ती कीमतों ने सोयाबीन की मांग को बढ़ा दिया है, जिसका उपयोग मुख्य रूप से पशु आहार में सोयामील के लिए किया जाता है। वहीं दूसरी ओर सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक ब्राजील बाढ़ के कारण फसल की कटाई में समस्याओं का सामना कर रहा है, जिससे उत्पादन अनुमान और भंडारण इकाइयों को सोयाबीन की समय पर डिलीवरी प्रभावित हुई है, जिसके चलते आयात में गिरावट देखने को मिली है, क्योंकि ब्राजील आमतौर पर अपनी अधिकांश फसल मार्च से जून तक भेजता है, जिससे दाम बढ़ रहे हैं। Bureau report, market times TV.